Hello everyone, welcome to my channel civil signal. और आज हम डिस्कस करने वाले हैं current affairs के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स gpsc exam के लिए। जैसा कि आपको पता है gpsc exam का नोटिफिकेशन आ चुका है, अगस्त में इसके फॉर्म आ जाएंगे और नवंबर में एग्जाम है, तो आपके पास ज़्यादा टाइम बचा नहीं है gpsc exam के लिए। तो इस वीडियो में हम वही डिस्कस करने वाले हैं कि लास्ट हंड्रेड डेज में हम कौन से current affairs के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जिसके ऊपर हमको ज़्यादा फोकस देना है, जिनसे क्वेश्चन आने की संभावनाएं ज़्यादा है, वो सब कुछ हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप gpsc exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाला है। ठीक है, इस वीडियो में हम क्या-क्या डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले तो हम डिस्कस करेंगे कि current affairs आपको प्रिपेयर कहाँ से करना है, मतलब कि उसके सोर्सेज आपको कौन से फॉलो करने हैं, कम टाइम में आप ज्यादा से ज्यादा सिलेबस को कवर कर सके ऐसा सोर्स हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो इन लास्ट हंड्रेड डेज में आपको कौन सी बुक से पढ़ना चाहिए या कौन सी मैगजीन से पढ़ना चाहिए जिससे current affairs के टॉपिक आपके ज्यादा कवर हो जाए, ये हम डिस्कस करेंगे। दूसरा हम डिस्कस करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जिनके ऊपर आपको ज्यादा फोकस देना है, जिससे आप एग्जाम में उनके ऊपर क्वेश्चंस आने की संभावनाएं ज्यादा होंगी तो आपके क्वेश्चंस ज्यादा बन जाएंगे। तीसरा हम डिस्कस करेंगे कि ऐसे कौन से टॉपिक्स हैं जिसके ऊपर आपको शॉर्ट नोट्स बनाने हैं जिस जो आपको रिवीजन में हेल्प करेंगे। ठीक है, क्योंकि पढ़ना ही एक इंपॉर्टेंट चीज नहीं है, पढ़ने के बाद उसका रिवीजन आप करेंगे तभी वो चीजें आपको याद रहेंगी, नहीं तो आप एग्जाम में क्या हो जाएंगे, कंफ्यूज हो जाएंगे। ठीक है, तो इस सारी चीजें हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज लाइक कीजिए और अगर आपको हेल्पफुल लगता है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। चैनल का नाम है CIVIL SIGNAL. इसके अलावा एक और इम्पॉर्टेंट न्यूज़ है कि एक टेलीग्राम चैनल भी है मेरा, टेलीग्राम चैनल भी CIVIL SIGNAL नाम से है। यहाँ पे इसको ज्वाइन करने से ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। इससे आपको बेनिफिट ये मिलेगा कि आपको रेगुलर इस पे अपडेट मिलती रहेंगी, कौन सा वीडियो आया है कौन सा वीडियो नहीं आया है। दूसरा इंपॉर्टेंट जो पीडीएफ है वो भी इसी चैनल पे आपको मिल जाएंगी। तीसरा जो हम gpsc की मॉक टेस्ट सीरीज लॉन्च करने वाले हैं वो भी आपको इस चैनल पे मिल जाएगी, जिससे कि आप अपनी जो प्रिपरेशन है उसको टेस्ट कर सकते हैं बहुत ही कम प्राइस में। ठीक है, तो इस वजह से आपको वो मॉक टेस्ट सीरीज जरूर ज्वाइन करनी चाहिए, आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्प करेगा। क्लियर? चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले हम देखेंगे कि current affairs आता कौन से पेपर में है। तो gpsc exam का अगर आपको पैटर्न पता होगा तो gpsc exam में दो पेपर होते हैं, जीएस वन और जीएस टू। ठीक है, तो जीएस वन के सब्जेक्ट चार सब्जेक्ट्स अलग होते हैं, जीएस टू में ये चार सब्जेक्ट्स होते हैं, geography, economy, science and technology and current affairs. तो जीएस टू वाले पेपर में current affairs वाला पोर्शन आता है जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, प्रीलिम्स पेपर टू में। अब हमको पता है कि दोनों ही पेपर जो है वो 200 200 मार्क्स के होते हैं, GS one and GS two, और आपको 400 मार्क्स में से टोटल कट ऑफ कितना जाता है, अभी तक का हाईएस्ट कट ऑफ 139 मार्क्स गया है, लेकिन आपको टारगेट कितना रखना है, 150 रखना है। तो आप अगर इस वाले पेपर में 75, पहले वाले पेपर में 75 रखते हैं तो आपके कट ऑफ क्लियर होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। या फिर अगर आपको इस वाले पेपर के सब्जेक्ट इजी लगते हैं, जैसे इसमें ज्योग्राफी भी है, इकोनॉमी भी है, साइंस एंड टेक भी है, current affairs भी है, इसके आप 100 क्वेश्चंस भी बना लेते हैं 200 में से, तो भी आपकी बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी हो जाती है पेपर निकलने के, ठीक है। इसमें से 100 बना लिए, इसमें से 50 बना लिए, तो भी आपके 150 स्कोर इजीली हो जाएगा, ठीक है। तो इस वजह से इस वीडियो का एंड तक जरूर देखिए, इसमें हम डिस्कस करेंगे कौन से सोर्सेज आपको फॉलो करने हैं। तो current अफेयर जो है वो पेपर टू का आता है, पेपर वन में इसका कोई current अफेयर के ऊपर कोई क्वेश्चंस आपको देखने को नहीं मिलेंगे, ठीक है। अगर आपको डिटेल सिलेबस जानना है, पेपर वन में कौन सा आता है, पेपर टू में कौन सा आता है, तो वो भी आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। चैनल का नाम है CIVIL SIGNAL, वहां पे एक प्लेलिस्ट बना हुआ है gpsc exam प्रिपरेशन का, वहां पे आपको बहुत सारे वीडियोस मिलेंगे जो gpsc प्रिपरेशन में आपकी हेल्प करेंगे। वो प्रीलिम्स का सिलेबस हुआ, मेंस का सिलेबस हुआ, कट ऑफ मार्क्स कैसे करना है, टाइम टेबल क्या बनाना है, बुक लिस्ट कौन सी फॉलो करनी है, ये सारे वीडियोस आपको वहां पर इजीली मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए अब हम डिस्कस करेंगे कि current अफेयर के सोर्सेज कौन-कौन से हैं। पहले तो जो बच्चे साल भर के लिए प्रिपेयर करते हैं, मतलब अभी से जो प्रिपरेशन कर रहे हैं 2023 वाले पेपर की, वो लोग क्या फॉलो करते हैं, the Hindu and PIB follow करते हैं। लेकिन अभी मैं आपको ये रिकमेंड नहीं करूंगी क्योंकि आपके पास सिर्फ 90 से 100 दिन बचे हुए हैं। इसमें अगर आप अब द हिंदू खोलकर बैठेंगे तो आपको कुछ भी नहीं समझ में आएगा और ऊपर से फ्रस्ट्रेशन होगा। उसकी बजाय आप क्या कर सकते हैं, जो current अफेयर है, मंथली current affairs, उसकी यूट्यूब वीडियो की समरी देख सकते हैं। उससे आपको क्या होगा, जैसे आप सो, सोने के पहले आप एक घंटा देख लीजिए तो आपको बहुत सारी चीजें रिटेन हो जाएगी। कौन-कौन से टॉपिक्स होते हैं जिसकी आप वीडियो समरी देख सकते हैं, जैसे इंपॉर्टेंट प्लेसेस न्यूज में कौन सी रही, बजट के ऊपर देख लीजिए, ठीक है, इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल रिलेशंस के ऊपर देख लीजिए, ये सारी चीजें आप यूट्यूब वीडियो समरी में देख सकते हैं। फिर आपको जो सबसे इंपॉर्टेंट सोर्स जो आपको फॉलो करना है वो आपको बिल्कुल नहीं छोड़ना है, वो है विजन आईएएस की monthly magazine current affair series. और ये कब से कब तक का करना है, तो आपको अक्टूबर 2021 से लेके अक्टूबर 2022 तक का, पूरे मंथ के current affairs की जो मैगजीन आती है, मंथली current अफेयर आएगी, अक्टूबर की आएगी, नवंबर की आएगी, दिसंबर की आएगी, जनवरी, फरवरी, मार्च अप टू अक्टूबर, ठीक है। तो ये आपको फॉलो करनी है। इसमें आपको टॉपिक वाइज मिल जाएगा, हर मंथली मैगजीन में टॉपिक में डिवाइड होता है। जैसे कि मान लो फॉर एग्जांपल अक्टूबर की है तो उसमें पॉलिटी के अक्टूबर में जो जो current affairs होंगे वो होगा, फिर इकोनॉमी के होंगे, फिर एनवायरनमेंट एंड साइंस के होंगे, फिर इंटरनेशनल रिलेशंस के ऊपर होंगे, और फिर मिसलिनियस वाला पार्ट होगा या साइंस एंड टेक वाला पार्ट, ठीक है। तो विजन आईएएस की मंथली मैगजीन current अफेयर आप फॉलो कर सकते हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट जो current अफेयर है वो आपको करना है बजट, ठीक है। इकोनॉमिक सर्वे आप फिर भी एक बार स्किप कर सकते हैं अगर आपके पास टाइम नहीं बचा है, लेकिन बजट तो आपको जरूर से जरूर करना है, इंडिया का भी करना है प्लस गुजरात का भी करना है, ये दो बजट आपको जरूर करने हैं, समझ में आया। तो ये सारा आप कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके पास इतना भी टाइम नहीं बच रहा है कि आप विजन आईएएस की मंथली मैगजीन पूरी कर पाए, तो आप एक और चीज कर सकते हैं, विजन आईएएस का पीटी 365 कर सकते हैं। ये जून में रिलीज हुआ था यूपीएससी एग्जाम के लिए, ठीक है। इसमें क्या होता है, आपको टॉपिक वाइज current affairs मिल जाते हैं, जैसे कि पॉलिटी की current affair PT 365 आई थी, फिर इकोनॉमी की पीटी 365 आई थी, ठीक है। अप टू जून तक का तो आपको मिल जाएगा, एटलीस्ट सिक्स मंथ का मिल जाएगा। फिर जून के बाद अक्टूबर तक का आप क्या कर सकते हैं, मंथली से कर, कवर कर सकते हैं, ठीक है। इकोनॉमी की आप कर सकते हैं और साइंस एंड टेक और फिर गवर्नमेंट स्कीम, ठीक है। ये चार पीटी 365 आपको जरूर पढ़नी चाहिए अगर आप विजन आईएएस की मंथली मैगजीन कवर नहीं कर पा रहे हैं वन ईयर की, तो आप पॉलिटी की, इकोनॉमी की, साइंस एंड टेक्नोलॉजी की और गवर्नमेंट स्कीम की, ये चार पीटी 365 जरूर से जरूर कर लीजिएगा। इनसे बहुत सारे क्वेश्चंस आपको एग्जाम में देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये तो हो गए current अफेयर के सोर्सेज कौन से फॉलो करने हैं, तो आप यूट्यूब वीडियो समरी देख सकते हैं या फिर विजन आईएएस की मंथली मैगजीन current affairs कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपका विजन आईएएस पढ़ने में भी दिक्कत आ रही है तो बहुत सारे वीडियोज हैं जो यूट्यूब पे आपको मिल जाएंगे जिन्होंने विजन आईएएस का समरी वीडियोस भी बना रखे हैं, तो आप वहां से भी देख सकते हैं। क्लियर? चलिए आगे हम डिस्कस करेंगे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कौन-कौन से होने चाहिए current affairs के। चलिए आगे अब हम देखेंगे कि सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है पॉलिटी एंड कॉन्स्टिट्यूशन। तो पॉलिटी से रिलेटेड जो भी न्यूज में रहेगा वो आपको अच्छे से प्रिपेयर करना है, क्योंकि उस पर क्वेश्चंस आ सकते हैं। जैसे कि अभी केस नंदा भारती केस या सुप्रीम कोर्ट के जो जजमेंट्स होते हैं, इन सब के ऊपर बहुत क्वेश्चंस आते हैं। तो पॉलिटी एंड कॉन्स्टिट्यूशन के आपको ये टॉपिक्स करने हैं। फिर दूसरा है आपको इकोनॉमी, इसके ऊपर भी बहुत सारे क्वेश्चन जो है वो current अफेयर से रिलेटेड ही बनते हैं। इसमें क्या होता है, इकोनॉमी वाले सेक्शन में जो फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है, जैसे रमेश सिंह की बुक आप फॉलो करते हैं, वहां के क्वेश्चन प्लस current affairs के क्वेश्चन को मिक्सिंग किया जाता है। तो इस वजह से पॉलिटी एंड इकोनॉमी के दोनों ही पार्ट जो हैं उसमें करंट और स्टैटिक को मिक्स किया जाता है। तो ये दोनों आपको अच्छे से करना है। फिर नेक्स्ट आपको करना है एनवायरमेंट के बारे में। क्यों? क्योंकि एनवायरमेंट के ऊपर अभी बहुत ज्यादा।
ठीक है, फिर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक आपको जो करना है वो है साइंस एंड टेक्नोलॉजी का। साइंस एंड टेक्नोलॉजी अलग से भी एक टॉपिक है पूरा का पूरा जीएस पेपर टू में, लेकिन आपको इसमें भी इंपॉर्टेंट टॉपिक, अगर आप यहाँ से साइंस एंड टेक्नोलॉजी कर लेते हैं तो आपका वो पोर्शन ऑटोमेटिकली कवर हो जाएगा। ठीक है, तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी भी आपको बहुत अच्छे से करना है। तो तीन टॉपिक तो आपको बहुत ही अच्छे से करना है। पहला है आपका पॉलिटी, दूसरा है आपका इकोनॉमी और तीसरा है आपका साइंस एंड टेक। ठीक है, ये तीनों टॉपिक आपको बहुत अच्छे से करने हैं। उसके बाद आप कल्चर के क्वेश्चंस देख सकते हैं कि कल्चर में क्या-क्या न्यूज में रहा है, जैसे कई नई एक्सकेवेशंस हो गए उसको आप देख सकते हैं। ठीक है, फिर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो है बहुत ज्यादा जिसके ऊपर फोकस देना है वो है आपका बजट। ठीक है, बजट के क्वेश्चंस भी बहुत ज्यादा आपको एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। फिर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका स्पोर्ट्स। ठीक है, स्पोर्ट्स में जैसे कि अभी कौन से स्पोर्ट्स इवेंट्स चल रहे हैं, ओलंपिक में कौन, इंडिया से कौन जीता और किसने गोल्ड जीता है, किसने नहीं जीता है, कौन सी कंट्री के ज्यादा मेडल्स हैं, इस टाइप के क्वेश्चंस आपको ज्यादा देखने को मिलते हैं। विंबलडन के बारे में ये सारी चीजें आपको पता होना चाहिए कौन से किसने जीता। फिर उसके बाद सोशल इश्यूज में आप देख सकते हैं कुछ गवर्नमेंट स्कीम भी बहुत इंपॉर्टेंट है, गवर्नमेंट की स्कीम के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, जो नई नई गवर्नमेंट स्कीम्स आ रही हैं आप उनके ऊपर क्वेश्चंस देख सकते हैं। फिर जीआई टैग अभी आ, काफी ट्रेंड में है, तो जीआई टैग्स आप एक बार जरूर देख के जाइएगा। इसके करंट इसके यूट्यूब वीडियो भी आपको बहुत सारे मिल जाएंगे कि कौन कौन से जीआई टैग्स अभी आए हैं और अभी तक सबसे पहला जीआई टैग किसको मिले था, अभी रिसेंटली किसको मिला है, गुजरात में से कौन किसको जीआई टैग ज्यादा मिले हैं, तो ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट है। ठीक है, रिसेंट स्पोर्ट एक्टिविटीज देखनी है मैंने बोल दिया। इंपॉर्टेंट ऐसी पर्सनालिटी जो न्यूज में रही, जैसे आप इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी में मैं द्रौपदी मुर्मू के बारे में आप जरूर पढ़ के जाइए, क्योंकि ये हमारी क्या बनी है अभी फिफ्टींथ प्रेसिडेंट बनी है। ठीक है, तो इनके बारे में पढ़ के जाइएगा। ऐसे बहुत सारे इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज है जो न्यूज में रहते हैं, उनके बारे में आप देख सकते हैं। फिर नेक्स्ट है आपका इंटरनेशनल न्यूज में कि बॉर्डर इश्यूज कौन कौन सी कंट्रीज के साथ चल रहे हैं वो आप देख सकते हैं, जैसे चाइना के साथ है, नेपाल के साथ है। ठीक है, ये सारी चीजें आप देख सकते हैं। फिर कौन कौन सी समिट हुई है जिसमें हमारे प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर ने पार्ट लिया है और वहां पे कौन सा इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट किया है मोदी जी ने, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, उसके ऊपर क्वेश्चंस बन सकते हैं, तो एक वो आप देख सकते हैं। ठीक है, तो ये सारे टॉपिक्स हैं जो आपको अच्छे से करके जाने हैं करंट अफेयर टॉपिक के लिए। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट मैंने आपको बता दिया पॉलिटी एंड इकोनॉमी है। फिर उसके बाद आपको बजट अच्छे से करके जाना है, फिर साइंस एंड टेक्नोलॉजी आपको अच्छे से करनी है, गवर्नमेंट स्कीम्स आपको अच्छे से करनी है और सारी स्पोर्ट्स एक्टिविटीज आपको अच्छे से करनी है। अगर आपके पास टाइम नहीं बच रहा है या फिर ऐसा होता है आपने सब कुछ पढ़ भी लिया है लेकिन आपको रिवीजन का टाइम नहीं मिल रहा है, तो रिवाइज कम से कम ये छह टॉपिक तो आप ज़रूर से ज़रूर रिवाइज करके जाइएगा, क्योंकि इससे आपकी रिटेनिंग कैपेसिटी बढ़ेगी और एग्जाम में आप कंफ्यूज नहीं होंगे अगर इनसे आपको क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं तो। ठीक है, चलिए, ये तो हो गए आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। अब हम डिस्कस करेंगे कि आपको नोट्स किस किस के ऊपर बनाने हैं। तो जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है जिसके कुछ फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन आपको याद नहीं हो पा रही है तो उसके शॉर्ट नोट्स बना लीजिए। शॉर्ट नोट्स बनाने हैं आपको, पूरा का पूरा टॉपिक जो है उसको कॉपी पेस्ट नहीं करना है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़, आप बजट की हाईलाइट्स बना लीजिए, ठीक है। बजट के हाईलाइट्स के आप छोटे छोटे नोट्स बना लीजिए, क्या क्या बजट में हाईलाइट किया गया था, ठीक है, उसके आप शॉर्ट नोट्स बना लीजिए, आपको वो काफ़ी हेल्प करेगा। और साथ में आप स्कीम्स भी लिख लीजिएगा, बजट में कौन कौन सी स्कीम्स लॉन्च की है, कितना फंड लॉन्च किया है, क्या क्या टैक्सेशन में चेंज किया है, ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। और ट्रेंडिंग टॉपिक्स में जो बहुत इंपॉर्टेंट हो, जिसके बारे में आपको याद नहीं रह रहा हो, उसके रिविजन नोट्स बना लीजिए, ठीक है। तो इतना आपको करना है, इतना अगर आप कर लेंगे तो आपका जो करंट अफेयर वाला सेक्शन है उससे बहुत सारे क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हैं। और टोटल 50 टू 60 क्वेश्चंस जो है अब आपको करंट अफेयर्स से देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि टोटल 200 क्वेश्चंस आते हैं। 200 क्वेश्चन से चार सब्जेक्ट्स में से 200 क्वेश्चन आते हैं, तो हर सब्जेक्ट से वो ऑलमोस्ट 50 क्वेश्चन तो रखते हैं। 40 से 50 हो सकते हैं या 50 से 60 क्वेश्चन होते हैं, किसी में ज़्यादा किसी में कम, ठीक है, लेकिन अप्रोक्सीमेट 50 के आसपास रहते हैं, ठीक है। तो आप इतना करंट अफेयर कर सकते हैं, तो हो सकता है कि आपके 50 में से 40 या 30 क्वेश्चन तो सही हो जाए, तो उससे आपकी जो कट ऑफ मार्क्स क्लियर होने की पॉसिबिलिटी है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो, हेल्पफुल लगा हो, तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जिससे आपको फ्यूचर अपडेट मिल सके और gpsc exam की जो टेस्ट सीरीज है वो भी आप वहां से अवेल कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही। मन लगा के पढ़ाई कीजिए, अच्छे से पढ़ाई कीजिए, अपना टाइम मैनेज करना सीखिए। टाइम मैनेज करेंगे तो इन दो महीने में आप इजीली gpsc exam को क्रैक कर सकते हैं। बहुत टफ एग्जाम नहीं है, बहुत अच्छा एग्जाम है, आप दे सकते हैं, काफ़ी अच्छी पोस्ट इसमें निकलती है, ठीक है। चलिए, thank you, thanks for watching, have a nice day and good luck for your exam.